चलो दोस्तों आज हम सीखें कि कौन सा रैंक का मतलब क्या होता है और आगे मैं कुछ सवाल हों की चवाब भी देने वाला हूं तो आप वीडियो जरूर देखें यहां पर रैंक आफ्टर नॉर्मलाजेशन मतलब हमने नॉर्मलाजेशन अपलाई करने के बाद आपका रैंक क 1172 है आउट ओफ 4135 अभी जो रैंक विदाउट नॉर्मलाजेशन है वो हमने कोई फॉर्मला यूज नहीं किया है जो भी डेटाबेस है हमारे पास उसे साब से आपका डारेक्ट रैंक यहां पर दिखाएगा मतलब रोमार्स के बेसिस पर और शिफ्ट वाइज रैंक भी तो मतलब आपकी शिफ्ट अगर 18th February है फर्स शिफ्ट है तो उसमें कितना रैंक है और उसमें 491 बच्चों ने अभी तक चेक किया था तो आपका 246 रैंक है अभी इसे साब से क्याटेगरी वाइज रैंक जो दिखाता है वह आपका आफ्र नॉर्मलाजेशन दिखाता है ऑन दबेसिस आफ नॉर्मलाजेशन मार्क्स तो कैटेगरी के बच्चों ने कितना चेक किया तो 1449 बच्चों ने अभी तक चेक किया है काफी बच्चे पूछ रहे थे कि कौन सा अभी कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि रिस्पॉंस जो है सिर्फ बहुत बहुत कम है रिस्पॉंस मतलब अगर 15 के या 20 के अगर होता है तो फिर हम कह सकते हैं कि कौन सा शिफ्ट आसान था कौन सा डिफिकल था तो देखो ये 123 जो है वो 18 फिब के हैं 456 19 फिब और 789 जो है वो 20 फिबर्वारी के हैं 1 मतलब मॉर्निंग 9-10 इस हिसाब से तो यहां पर जो दिखा रहा है कि 51.15 यह सबसे हाइस्ट मीन है तो यह सबसे इजी अभी इस डिटा के हिसाब से अभी हम अगर 20 के असपास जाएंगे तो यह बदल भी सकता है तो अभी इतने नंबर के हिसाब सबसे जो है इजी शिफ्ट जो है 19 फिब का सेकंड शिफ्ट इजी है और डिफिकल्ट 41 यहां पर है तो 20 फिब का थर्ड शिफ्ट सबसे डिफिकल्ट है हाँ तो कुछ बच्चों यह भी कंप्लेंट करते हैं कि उनका नॉर्मलेजेंट स्कोर अभी आड़ नहीं हुआ या फिर कुछ बच्चों कह रहे हैं कि नंबर्स बढ़ने के बाद नॉर्मलेजेंट स्कोर उनका चेंज नहीं हो रहा है तो यह दिखी हम मैनूल क्वेरी एक उसके लिए आदा घंटा अगेरा लगता है तो आप एक बार चेक करने के बाद आप फड़ा सा वेट कीचिए ज्यादा तर मैं जितना भी ट्राइ करूंगा कि जल्दी से जल्दी हो जाए लेकिन अगर नहीं हुआ तो अब फिर भी तीन सार घंटे तो रुकिए उसके बार और नॉर्मलाजिशन स्कूर जो हमने फॉर्मॉला यूज किया है वो यह ससी और गेट वालों का किया है क्योंकि आई वी ने तो कुछ स्प्रिसिफाई किया नहीं है तो यहां पर इस इसाब से हम करेंगे इसका आप देख सकते हैं गूगल पर अगर सर्च करेंगे कौ थあぁ मीन और मीन प्ल स्टैंडर्ड डेविएशन पर डिमेंड करता आपका नॉर्मलाजाशन कौ कि कि की सिर्फ मीन मेयन नहीं नहीं होता है यहां पिकाइट नौ濟 कि पर भी डिटली मेन नहीं दिया हूए तो यहां नीचे दिया होगा कि privacy policy and terms and conditions वहां पर पुरा लिखा हो है और आपका data कौन सा इस्तेमाल करता है आपका personal data हमार पास सिर्फ नाम है और आपकी जो category आपने select किये वो आपकी original हो या ना हो वो हम नहीं कह सकते लेकिन जो भी select किये वही save है और जो आपके marks है या फिर न लिंक शेयर किजिए और अगर sufficient number मिला तो हम cut off भी जारी करेंगे thank you